जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आशीष और आप सबको india my jaan पर स्वागत है। दोस्तों, आप सब जानते हैं भारत तीन चार दिन पहले अग्नि फाइव का टेस्ट किया था, लेकिन अग्नि फाइव टेस्ट होने के बाद पाकिस्तान और चीन में हड़कंप मचा है। खासकर अब चीन की मीडिया और चीन के गवर्नमेंट भारत के अग्नि फाइव की टेस्ट को लेकर बहुत ज़्यादा नाराज है। आप सब जानते हैं जब सितंबर महीने में अग्नि फाइव की टेस्ट होने की न्यूज आया था तब चीन एक तरीके से भारत को धमकी दिया था, आप टेस्ट मत करो, लेकिन भारत सब कुछ पीछे छोड़ते हुए टेस्ट किया है। अब चीन भारत के ऊपर तो नाराज है ही और इसके साथ बहुत सारे झूठा प्रोपेगेंडा कर रहा है, एक एक करके मैं आपको आगे बताऊंगा। इसके साथ चीन अमेरिका के ऊपर भी नाराज है और चीन चाहता था भारत की ये टेस्ट के ऊपर अमेरिका सैंक्शन लगाए, लेकिन लेकिन एक तरीके से अमेरिकन मीडिया अग्नि फाइव की टेस्ट को सपोर्ट कर रहा है, इसी वजह से चीन बहुत ज़्यादा नाराज है। पाकिस्तान की सरकार भी बहुत ज़्यादा खुश नहीं है हमारे अग्नि फाइव की टेस्ट को लेकर। ये सारे टॉपिक पर दोस्तों मैं डिटेल्स में बात करूंगा, जानने के लिए आप आखिर तक के वीडियो को देखते रहिए और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। दोस्तों टॉपिक पर आने से पहले चालीस सेकेंड का एक स्पॉन्सरशिप वीडियो है, आप पहले उसे देख लीजिए। दोस्तों अब आप जानते हैं अब टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप चल रहा है। आज मैं आपको एक ऐसे वेबसाइट के बारे में बताऊंगा जहां पर आप खेलकर आईफोन थर्टीन तक जीत सकते हो और वो वेबसाइट का नाम है मस्ट बेट। मस्ट बेट में आप कैसीनो टूर्नामेंट में आपको दो लाख तक जीतने का भी मौका मिलेगा। मस्ट बेट में आप डबल रेस टूर्नामेंट के साथ तीन पत्ती, अंदर बाहर और थर्टी टू कार्ड जैसे फेमस गेम को खेलकर पैसा कमाने के साथ साथ आईफोन थर्टीन को जीतने का मौका भी आप मिस मत करिए। इसके साथ आप जीते हुए पैसों को आसानी से फ़ोन पे, गूगल पे और पेटीएम में ट्रांसफ़र कर सकते हो। दोस्तों अधिक जानकारी के लिए आप नीचे पिन कमेंट पे विजिट करिए और मस्ट बेट वेबसाइट को एक बार विजिट करना बिल्कुल मत भूलिए। दोस्तों अग्नि फाइव को लेकर चाइना का मीडिया में बहुत सारे कंफ्यूजन है। कुछ कुछ मीडिया हाउस अग्नि फाइव को मतलब ताकतवर मिसाइल के रूप में दर्शाए हैं, तो कुछ कुछ मीडिया हाउस अग्नि फाइव को लेकर मतलब एक तरीके से आप कह सकते हो नेगेटिव कमेंट किए हैं या फिर अग्नि फाइव एक अच्छा मिसाइल नहीं है उस तरीके का वो आर्टिकल लिखे हैं। लेकिन जो चाइना में बड़े बड़े मीडिया हाउस है उनका मानना है अग्नि फाइव अब चाइना के लिए एक बड़ा खतरा बनेगा और अब चाइना का जो भारत के ऊपर एडवांटेज था बैलिस्टिक मिसाइल को लेकर, अब वो अग्नि फाइव के टेस्ट के बाद बहुत ज़्यादा नहीं रहा। साथ में जो चाइना का मेन मीडिया है ग्लोबल टाइम्स आप कह सकते हो, वो अमेरिकन मीडिया या फिर अमेरिका और वेस्टर्न कंट्री के ऊपर बहुत ज़्यादा नाराज़ है और वो उसका आरोप है ये जानबूझकर चीन के खिलाफ भारत की ताकत को अमेरिका या फिर वेस्टर्न कंट्री बढ़ा रहे हैं और और भारत कैसे अग्नि फाइव जैसे खतरनाक मिसाइल बनाए, ये सारे देश जानबूझकर भारत को आगे पुश कर रहे हैं। इसके साथ दोस्तों हमारा जो अब्दुल कलाम आइलैंड है जहां पर बहुत सारे मिसाइल का टेस्ट हुआ था, लगभग डीआरडीओ का अस्सी परसेंट मिसाइल बालेश्वर में या फिर अब्दुल कलाम आइलैंड में होता है, उस पर भी चाइना का, चाइनीज मीडिया का रिएक्शन है। हालांकि उस टॉपिक पर मैं बाद में बात करूंगा, क्योंकि आप एक तरीके से कह सकते हो अब्दुल कलाम आइलैंड हमारा डिफेंस सेक्टर के लिए एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट एरिया है। लेकिन दुख की बात यह है सरकार उसकी सुरक्षा के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहा है, जबकि हमारे दुश्मनों का नज़र अब्दुल कलाम आइलैंड पर है और वहाँ पर क्या-क्या मिसाइल टेस्टिंग हो रहा है उसके ऊपर नज़र है। दोस्तों, जब यह अग्नि फाइव का टेस्ट हुआ था तब आप सबका मेन सवाल था क्या एम आई आर भी टेस्ट हुआ है या नहीं हुआ है। हालांकि ए एन आई की रिपोर्ट को अगर आप ध्यान से देखोगे तो आप समझ जाओगे एक तरीके से एम आई आर भी टेस्ट हुआ था, लेकिन खुलकर तो नहीं बताया गया। लेकिन ताइवान की मीडिया अगर आप देखोगे उन्होंने दावा किया है कि नहीं अग्नि फाइव के साथ एम आई आर भी टेस्ट हुआ है, और कुछ कुछ चाइना की मीडिया भी ये दावा किए हैं हाँ उस दिन एम आई आर भी टेस्ट हुआ था। अगर चीन की मीडिया अग्नि फाइव को Dongfeng-31 के साथ कंपेयर कर रहा है तो ये एम आई आर वी वाला मिसाइल होगा, इसमें ज़्यादा सोचने की बात नहीं है, क्योंकि जो डी एफ थर्टी वन है वो एम आई आर वी वाला मिसाइल है, वो अपने साथ दो से ज़्यादा वारहेड को लेकर जा सकता है। इसके साथ अग्नि सिक्स के ऊपर भी कुछ कुछ बात किए हैं, हालांकि ज़्यादा डिटेल्स में नहीं बताए हैं तो मैं आपको उसके ऊपर नहीं जाता हूँ। और कुछ कुछ जगह पर अग्नि फाइव की रेंज चाइना ने दस हज़ार किलोमीटर तक भी बताया है। हालांकि चाइनीज गवर्नमेंट तो दावा करती है कि अग्नि फाइव का रेंज आठ हज़ार किलोमीटर तक है, लेकिन उनकी मीडिया का दावा है कि ये दस हज़ार किलोमीटर तक भी हो सकता है और अग्नि फाइव की रेंज में पूरा चाइना आ जाता है। इसलिए वो सारे टेंशन में हैं, क्योंकि उनका मानना था इससे पहले अगर कभी न्यूक्लियर वार होता तो भारत का मिसाइल चीन की हर जगह को टच नहीं कर सकता था, इसलिए चीन के ऊपर एक तरीके से आप कह सकते हो एडवांटेज था, वो भारत के ऊपर न्यूक्लियर हमला करके सेफ तरीके से वो खुद को बचा सकता था। लेकिन अब अग्नि फाइव आ जाने के बाद चीन के हर एक लैंड पर भारत की मिसाइल की रेंज होगी, इसी वजह से वो जो इसका गुस्सा है हमारी सरकार के ऊपर डाल रहे हैं और अमेरिका समेत वेस्टर्न कंट्री के ऊपर डाल रहे हैं। चाइना का हमारा सरकार के ऊपर बड़ा आरोप ये है, अब भारत के अंदर बहुत सारे प्रॉब्लम है, इसलिए ये सारे प्रॉब्लम को छिपाने के लिए भारत जानबूझकर अग्नि फाइव का टेस्ट किया है, ताकि जो हमारे देश के लोग हैं उनका ध्यान अग्नि फाइव के ऊपर जाए और देश के अंदर जो प्रॉब्लम है उसके ऊपर ध्यान ना जाए। ये एक तरीके से आप कह सकते हो ये एक बचकाना वाला लॉजिक है ग्लोबल टाइम्स का, इसके ऊपर हम ज़्यादा बात नहीं करते हैं। लेकिन जब अमेरिकन मीडिया अग्नि फाइव को प्रेज किया है, खासकर वॉल स्ट्रीट जर्नल का नाम लेकर ग्लोबल टाइम्स अमेरिका के ऊपर बड़ा आरोप लगाया है। उनका दावा है कि अमेरिका जानबूझकर भारत और चीन का संबंध खराब कर रहे हैं और दोनों देशों के बीच आर्म रेस को बढ़ा रहा है। मतलब ये चीन की इस लॉजिक से कह रहा है, मैं समझ नहीं पा रहा हूँ। इसका मतलब ये हुआ चीन अपने देश में अच्छा अच्छा हथियार बनाए और, और भारत कभी भी हथियार ना डेवलप करे, भारत हमेशा चीन से नीचे रहे। इसके साथ चीन का आरोप है यूनाइटेड नेशन में अमेरिका कभी भी भारत के खिलाफ अग्नि फाइव या फिर न्यूक्लियर हथियार को लेकर सैंक्शन लगाने की बात जब आती है तो साथ नहीं देता है, क्योंकि आप सब जानते हैं यूनाइटेड नेशन का रूल है, खासकर उनका जो आर्टिकल 1172 है उसमें लिखा गया है जो एनएसजी मेंबर नहीं है न्यूक्लियर हथियार बना रहे हैं, अगर वो ज़्यादा न्यूक्लियर हथियार को डेवलप करेंगे तो उनके ऊपर सैंक्शन लग सकता है, जैसे कि भारत और पाकिस्तान। और अग्नि फाइव का टेस्ट करना या फिर आप अग्नि सिक्स या उसके ऊपर रेंज के मिसाइल बनाना एक तरीके से एक तरीके से ये न्यूक्लियर हथियार को बढ़ाने को लेकर ही जाएगा। इसी वजह से भारत के ऊपर सैंक्शन लगना चाहिए, लेकिन अमेरिका कभी भी ये बात को सपोर्ट नहीं कर रहा है, इसलिए चीन भी बहुत ज़्यादा नाराज है और बहुत सारा आरोप भारत के ऊपर लगा रहा है। लेकिन दोस्तों इससे कुछ फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि हम अपनी सुरक्षा के लिए जो भी कदम सही होगा हम वो करेंगे, कोई भी देश हमें वो करने के लिए रोक नहीं पाएगा। इसके साथ आखिर में कुछ चाइना का मीडिया हाउस मतलब अग्नि फाइव को नीचा दिखाने के लिए उसे डोंगफेंग फोर के साथ कंपेयर किए हैं या फिर कुछ नेगेटिव पॉइंट अग्नि फाइव के ऊपर बताए हैं, मैं उसके ऊपर नहीं जाता हूँ, क्योंकि <laughs> ये लोग नहीं जानते हैं ये जो अग्नि फाइव बोलकर टेस्ट किया गया है ये अग्नि फाइव है या फिर अग्नि सिक्स है, क्योंकि कोई बेवकूफ़ होगा जो मानेगा अब तक भारत के पास आ, मतलब एम I R V वाला मिसाइल नहीं है। कभी भी नहीं बता पाएगा जब तक एन एस जी मेंबर नहीं बन जाता है कि हमारे पास एक एडवांस मिसाइल है। इसलिए हम हर वक्त कोई भी एडवांस मिसाइल टेस्ट करेंगे, चाहे वो अग्नि सिक्स हो या फिर उसके ऊपर की मिसाइल हो, उसे अग्नि फाइव के नाम से ही दुनिया को बेवकूफ़ बनाते रहेंगे। अब मैं आता हूँ पाकिस्तान के ऊपर। देखिए पाकिस्तान तो हमेशा भारत जो कुछ ना कुछ करता है उसका पहला बयान आता है, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है। फिर गवर्नमेंट उनका बोलता है देखो भारत इतना एडवांस हथियार खरीद रहा है, साउथ ईस्ट एशिया में बैलेंस बिगड़ रहा है, अमेरिका को ये सब देखना चाहिए, भारत कैसे एडवांस हथियार ना खरीदे, अमेरिका के ऊपर, अमेरिका भारत के ऊपर दबाव डालना चाहिए। आप सब जानते हैं राफेल जब आया था तब पाकिस्तान मीडिया तो बताया हमारा जेफ सेवेंटीन तो राफेल को एक सेकंड में मार गिरा देगा, लेकिन उनका गवर्नमेंट का कंप्लेन था कि राफेल से भारत न्यूक्लियर हमला कर सकता है, इसी वजह से भारत को राफेल फाइटर एयरक्राफ्ट नहीं मिलना चाहिए। इसी टाइप का भी अग्नि फाइव को लेकर उनका स्टैंड है, भारत क्यों अग्नि फाइव टेस्ट कर रहा है, यूनाइटेड नेशन क्यों चुप है, क्योंकि वो जानते हैं आज भारत का उतना ताकत है, वो यूनाइटेड नेशन के खिलाफ जाकर कुछ भी कर सकता है। अब अगर पाकिस्तान, हालांकि पाकिस्तान के पास तो टेक्नोलॉजी है नहीं, चाहे वो चीन से या फिर नॉर्थ कोरिया से कॉपी करके क्यों ना हो, या फिर उनका डायरेक्ट मिसाइल को पेंट करके पाकिस्तान लिख कर भी वो कोई बड़ा टेस्ट नहीं कर सकते हैं, या फिर नहीं बोल सकते हैं कि हमारे पास बहुत ज़्यादा रेंज के मिसाइल है। अगर वो ऐसे करेंगे उनके ऊपर बहुत हार्ड सैंक्शन लगेगा। इसी वजह से उनको भी बहुत सारा जलन है, लेकिन उससे कुछ फ़ायदा है नहीं। वो जो कर्म किए हैं पिछले साठ सत्तर साल से, अब वही कर्म के कारण ही उनका देश ही डूबता जाएगा। भारत को कुछ बहुत ज़्यादा करने को नहीं है। आप टीएलपी का <laughs> एग्जाम्पल देख सकते हो, जो टीएलपी को खुद उन्होंने बनाए हैं, अब वो बोल रहे हैं कि उनको भारत फंडिंग कर रहा है। चलो छोड़िए, वो एक अलग टॉपिक हो जाता है। लेकिन दोस्तों मेरा मानना है ठीक है, अब हमारे पास एक लॉन्ग रेंज तक एक बैलिस्टिक मिसाइल आ गया है, लेकिन अब हमारा कोशिश ये होना चाहिए चार पाँच साल के अंदर हमारे पास हाइपरसोनिक मिसाइल हो, क्योंकि आगे आने वाले टाइम का ज़माना हाइपरसोनिक का है, उसमें हमें पीछे नहीं रहना चाहिए। दोस्तों आज के टॉपिक में बस इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, और ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करने के साथ साथ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और सब्सक्राइब बटन के पास जो बेल आइकन है उसे प्रेस करिए, ताकि आगे आप मेरे आने वाले वीडियो को मिस ना कर सके। दोस्तों रुकता हूं, बहुत जल्द और एक नए टॉपिक के साथ मिलूंगा। नमस्कार, जय हिंद।